हेलो फ्रेंज वेलकम टू काय गेमिंग तो फिसे 52 नमबर एपिसोड एविल लैंस का तो 12 मस्रूम कलेक्ट करने थे पर लास्ट यह जो स्टोन कॉलेम है इसके वज़े से मैं कलेक्ट नहीं कर पाया था तो मैं फिसे चाहूंगा इसको जोदार धमका मार देने के लिए तो यही टाइम है राइट टाइम है लोट जाने का बस मैं थोड़ा डिस्टेंस बना चुका हूँ लास्ट वीडियो सिर्फ इस स्टोन गोलिंग के वज़े से कम से कम 10 मिनिट ज्यादा बढ़ गया था तो अभी मैं यह होने नहीं दूंगा बस 50 परसंट तक वोट करूंगा मेरा हेल्थ रिटन करने तक फिर उसके उपर एटक करेंगे तो यह हो चुका है 50 परसंट रिटन जैसे कि मैंने बोला था देख सकते हो इसका हेल्थ मुझसे बहुत ही ज्यादा और यह मैंने भोपू बजा दिया अभी अभी मुझे मत मारो मुझे मत मारो मत मारो यह मैंने भोपू बजा दिया देखते कोई आता है या नहीं कि अभी मैं लीडर हूं कि देखते हैं अगर कोई आ जाता है तो बेटर है कि अभी तो कोई नहीं आ रहा है तो छोलो कोई बात नहीं इसने तो मुझे ही मार दिया कि रिवाइब कि जल्दी से चलते हैं कोई भी बन्दा नहीं आ रहा है अभी मेरे हेल्प के लिए मैंने अपना भोपू बजा के रखा है देखते हैं नहीं कोई नहीं आ रहा है भोपू का टाइम आ चुका है बस है पर भोपू भी चला गया है तो मेरे साब से और दूसरा कोई लेडर बन चुका है फिर से माइटी का ब्लस्ट इसको अच्छा तरह के सही लग रहा है पर ज्यादा कुछ फायदा नहीं होता है पर फिर से यह मैंने बजा दिया है भोपू मतलब मैं दूसरा कोई का हेल्प चाहता हूं कि आजाओ आजाओ बंदे कोई तो आजाओ कोई भी नहीं आ रहा है मुझे किसी ना किसी का हेल्प चाहिए इसको मानने में ऐसे इसको मानने ही पाऊंगा मैं एक भी बंदा आ जाता है तो फायदा हो सकता है कोई फायदा नहीं हो रहा है क्योंकि जितने टाइम में मेरा हेल्थ रिटर्ण कर रहा है उतने टाइम में ये भी और ज्यादा स्ट्रॉंग हो रहा है कुछ भी फाइदा नहीं हुआ येस और एक आ चुका है प्लेयर अभी इसको मारें गो जल्दी से जल्दी से जल्दी से अरे बहुत दूर आ चुका हूं फिर से तो एक प्लेयर आया है अभी जल्दी दो प्लेयर और कुछ भी फाइदा नहीं हुआ इसको मानने में और भी प्लेयर्स चाहिए इसको मानने में और भी प्लेयर्स चाहिए अच्छा इधर बे एक प्लेयर है क्या कर रहे हो दोस्त चलो इसको मैंने एट कर लिया है लेट्स कम आन कम आन यह आनी रहा है ओके आ चुका है चल अभी इसके उपर फाइट करते हैं फिर से इस बार यह मर जाएगा चलो और यह हो चुका है टेक आल तो चलो फाइनली यह मर चुका है येस तो यह रहा मेरा लास्ट मस्रूम यह जो प्लेयर आया था वो भी बहुत ही स्ट्रॉंग था तो यह कोईस्ट कम्प्लीट क्वेस्ट 11 कम्प्लीट हो रहा है एक्सपेक्टेड रिवर्ट 50,000 येस तो ये था 52 नमबर एपिसोड ये एपिसोड बस अभी खतम होना ही वाला है तो मैं चलता हूँ फिर से गाउ में उधर पर जाके मुझे फिर से हैरोल्ड से बात करना होगा चलते हैं फिर से हैरोल्ड के पास एंड मैं एक बार ब्लैक स्मीट के पास भी जाना चाहूँगा क्योंकि मैं चाहूँगा जो मेरा आइटेम्स एंड वेपन्स है उसको मैं लगातार अप्ग्रेट करता ही जाओ करता ही जाओ तो यह आचुके हैं हैरोल्ड के पास यह सरोल्ड आइटेम्स मुष्रूम्स लुक्सो मैजिकल यह इस यूर फी गैदर नाओ तो लिप दिस यह वोल्ड बहाइंड क्लेक्ट तो मुझे फिर से मिल गया है क्रैक बॉंड गोल्ड एंड जेम्स एंड बूनस तो कभी नहीं लेता मैं तो रिच ले लेवल 27 तो अनलोक क्वेस्ट 12 को अनलोक करने के लिए अभी मुझे 27 लेवल तक जाना पड़ेगा तो मैं एक काम करता हूँ मैं बस रस्ते में जो भी मिलता है पहले उसको मारता हूँ क्योंकि इससे भी मेरा वाव अंबेर इससे भी बहुत सारा कुछ मिल जाएगा यह फॉलेन फ्लेचर्स जो कि बहुत ही सस्ते है टेक और यह जो भी आइटेम्स मिल रहे हैं मैं सबका सेल करूंगा ताके मैं थोड़ा कोईंस कमा पाऊं एंड अपग्रेड कर पाऊं ब्लैक स्मीथ के बास से यह क्या है रेविनस वैरोल यह स्ट्रॉंग है बंदा यूज तो दिखना भी स्ट्रॉंग हो अभी मेला सीवी लेबल हाई है तो यह ज्यादा दे ठीक नहीं पाएगा येस अभी ये स्ट्रॉंग हो चुका है नहीं आएगा चला याएगा तो थोड़ा हिल्ट रिटरन उन्हें दो इसके बाद इसको मार के मैं आगे बढ़ूंगा तो रिच लेवल 27 देख पार हो स्टार्ड जो मेना पॉइंट्स है 78 के अल्रीड हो चुका है बहुत ही कम टाइम है या फिर से एविनस वाइवल माइटी चला दिया है इससे बहुत ही विक पड़ चुका है मर गया है गोल्ड भी ले लिया मुझे यह गोल्ड बहुत काम पर आएगा अच्छा देखो सामने लगता है बहुत सारे प्लेयर है और मेरा हेल भी लग सकता है इन लोगों को अंडेद वाडियर्स यप मैं जल्दी से पॉइंट कलेक करता हूं ताके लेवल 27 अचीव हो जाए वह यह क्या है फॉलिन क्रेटर्स तिकने वाला नहीं है यह चलो गया ज्यादा पॉइंट्स नहीं मिले मुझे रिवर्ट नहीं मिला इदर पर 85 हुआ है बस स्टार पे देख रहे हो अब यह भोपू बजाने का कोई भी मतलब नहीं है तो यह क्या है गोल्ड का बस्ता पर आया क्या क्रैक बॉन्स ले लेते हैं इसका भी हम लोग ट्रेट करेंगे आज पहली बार मैंने ट्रेट किया है इदर पर तो अच्छा है बहुत सारा गोल्ड भी मिल जाता है बहुत इजिली यह क्या है यह आ रहे है डेविल मिनियन्स येस तो स्ट्रॉंग है यह लोग इतना ज्यादा भी नहीं है येस चलो कुछ पॉइंट्स तो मिला 91 हुआ थी फिप्टी के तक अगर पहुंच गया तो आएगा लेवल 27 सब्सक्राइब 25 गोल्ड और ये टाइम देखता हुआ तो मैं गेम्प्ले को जदा बड़ा नहीं करूंगा सबसे मैक्सिमाम 15 मिनिट का तर्गेट रखेंगे तो इस तरफ थोड़े प्लेयर्स है मैं प्लेयर के पास ही जाना चाहूंगा अभी भी मैं लिडर हूँ इधर पे कभी भी भोपू बजा सकता हूँ देख सकते हो तो बस 15 मिनिट तक कंटिनू करेंगे और उसके बाद स्टॉप अभी हाँ लगता है इधर पे मुझे थोड़ा एल्प करना चाहिए यह है माइटी ट्रॉल बंदर स्ट्रॉंग है बहुत अरे मैं तो फ्रीज हो चुका हूँ चलो कोई बात नहीं माइटी ट्रॉल अभी भाग जाना बैटर नहीं बहुत है लगता थ elevation इसका बहुत ही लगता है अच्छा मैं न मैं बोपू उपा़ा डिया हूं चले देखते हैं कोई आता है क्या तो बस यह जो सामने मॉंस्टर देख रहा है इसको मार के यह एपिसोड एकदम शी और इधर पर खदम करूंगा क्योंकि 15 मिनिट भी हो रहा है अरे फिर से फ्रीज हो चुका हूँ है फ्रीज नो नो मैं नो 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 आओ यह क्या हो गया मार डाला तू देख पर हो मेरे चारों तरफ पुरा मॉंस्टर से घिरा हुआ जगा है यह तो अभी मुझे नीन दा रहा है यह था 52 नमबर एपिसोड जिसमें मैंने मस्रूम का जो टास्क था वो कंप्लीट किया और मुझे अभी लेवल 27 एचिब करना है ताके क्वेस्ट 12 कर पाऊं तो इस एपिसोड को इधर भी खदम करते हैं और मिलते है 53 नमबर एपिसोड में एविल लेंस में फिर से मिलते हैं थैंक्स पर वाचिंग और अल्विदा